चुनाव से पहले बीजेबी का कुनबा एक बार फिर से बड़ा है और इमानदार शवी के अधिकारी रहे कानपूर के पूर पुलिस कमिश्टर असीम अरुन बीजेपी में शामिल हो गए है इस दरान केंद्र मंत्री अनराग ठाकुर और यूपी बीजेपी अध्धक्ष स्वातांदर देव सिंग यहाँ पर मौजूद रहे रिपोर्ट देखे हैं यूपी बिधान्स बाद चुनाव जैसे जैसे नज़्दी का रहा है वैसे वैसे सियासी पार्टियां अपना अपना कुन बाप बढ़ानी में जुटी है इस इक्रम में भारती जनधा पार्टी में पूर आईपेस अधिकारी यसी मरुड ने लखनाव सित्थ पार्टी काराले में बिजेपी के सद्धसता ग्रहन की इस मौके पर विजेपी पड़ेश अधक्च स्वतंत रेव सिंग और किंद्री मंत्री अनराग ठाकूर मौजूद रहे ज़ुरान अनराग ठाकूर ने कहा कि हमारी पार्टी में दंगा रोकने वाले शामिल होते हैं सपा में दंगा कराने वाले आज समाज के सामने उत्तर परदेश के सामने एक सपस्ट हुआ है कि भारती अन्ता पार्टी में साफ इमांदर छ़भी के दिकारी आ रहे हैं और समाजबादी पार्टी में दंगा करने वाले दंगई कईयों के खूंचरंगे वह हाथ वैसे जा रहे हैं उनकी सूची नमबर वन, मैं तो कहता हूँ, सीट नमबर वन जो है, वहाँ पर उनके प्रत्याशी कौन? नाही दहा सकता, कौन है? जिननों कहियों के खिलाफ दंगा करने का, अपरादी के मुगदमे होने का, पलायन को मजबूर करने का, इनको सरक्षन देने का काम किया है, य इक इमानदार्च भी, दलित, सोशित, पंचितों के, पिछणों की, न्याय के लिए, उनके सम्मान के लिए, उनका सोशन नहों, उनके उपर किसी प्रतार का अत्याचार नहों, ऐसे, अस्रीम अरुण जी के, परिवार के पिता जी ने डीजी पी रती भी भी, कि अपना जीवर विदित किया, विजेपी ज्वाइन करने के बाद असी मरणों ने कहा, कि मैं आज बहुत खूशों और संतुष्ट भी हूँ, विजेपी के नए नेतरत को विक्सित करने की सोच है, वो इसे एक योजना की तरह चराते हैं, मैं भी इस योजना की कड़ी में हूँ, मैं पार्टी का बहुत आभारी हूँ कि मुझे ये अवसर दिया. बरहाला पूर कमिश्टर असी मरून पूर तरीके से भाजपाई हो गए है, अब असी मरून का अगला कदम क्या होगा, वो कहां से चुनाव लड़ेंगे, ये तमाम सवाल अभी बाकी हैं.